हेलो बच्चों, आज के क्लास में हम लोग पॉलीप्रोटिक एसिड के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। तो पॉलीप्रोटिक एसिड को समझिएगा। पिछले क्लास याद कीजिए, हम लोग weak monoprotic acid, weak monoacidic base का पीएच निकालना सीखे थे। तो मोनोप्रोटिक वैसा एसिड जिससे एक H plus मिल रहा है, पॉलीप्रोटिक एसिड एक मॉलिक्यूल से कई H plus मिलेंगे। फॉर एग्जांपल पॉलीप्रोटिक एसिड का कुछ एग्जांपल समझिए। H two S O four, तो इसके एक मॉलिक्यूल से दो H plus मिल रहे हैं, तो इसको हम लोग बोलेंगे diprotic acid. H three P O four, इसके एक मॉलिक्यूल से तीन H plus मिल रहे हैं, इसे हम लोग बोलेंगे ट्राइप्रोटिक एसिड। तो पॉलीप्रोटिक एसिड का इन जनरल मतलब क्या हुआ, एक मॉलिक्यूल से कई H plus मिल रहे हैं। तो अगर किसी पॉलीप्रोटिक एसिड का सॉल्यूशन हो, उसका पीएच हम लोग कैसे निकालेंगे वो समझना है। लेकिन पॉलीप्रोटिक एसिड का पीएच निकालने से पहले पहले हम लोग उसके कॉन्सेप्ट को समझें। तो एक इन जनरल एग्जांपल लिया जा रहा है पॉलीप्रोटिक एसिड H three A. तो भाई इसको देखकर बताइए, इसके एक मॉलिक्यूल से कितने H plus मिलेंगे, तीन H plus मिलेंगे। तो इसके एक मॉलिक्यूल से तीन H plus मिलेंगे तीन अलग-अलग स्टेप में। समझिए, बोला जाए एच थ्री ए एक्यूअस, पहला स्टेप में, पहला स्टेप में ये डिसोसिएट कर कर H plus दे रहा है और एच टू ए माइनस दे रहा है। ध्यान दीजिएगा, ये डिसोसिएशन पहले स्टेप में हुआ। अब पहले स्टेप में जो एच टू ए माइनस बना है वो फर्दर डिसोसिएट करता है, तो एच टू ए माइनस ये पहले स्टेप में जो बना ये फर्दर डिसोसिएट करेगा और फर्दर डिसोसिएट कर कर हम लोग का H plus और एच ए टू माइनस दे रहा है। अब ध्यान दीजिएगा, सेकेंड स्टेप में जो एच ए टू माइनस मिला, सेकेंड स्टेप में एच ए टू माइनस मिला, वो फर्दर डिसोसिएट कर कर, फर्दर डिसोसिएट कर कर हम लोग का H plus aqueous और ए थ्री माइनस एक्यूअस देता है। तो ये जो पॉलीप्रोटिक एसिड था इसका डिसोसिएशन तीन स्टेप पे हुआ। ये पहला स्टेप है, ये दूसरा स्टेप है और तीसरा स्टेप है। तीनों स्टेप को जोड़ दे तो ओवरऑल डिसोसिएशन मिलेगा। तो तीनों को ऐड कीजिए, एच टू ए माइनस, ये एच टू ए माइनस, ये राइट में, लेफ्ट में क्या हो जाएगा, cancel out. H A two minus, H A two minus, ये राइट में, ये लेफ्ट में क्या हो जाएगा, कैंसल आउट। और ये तीन H plus जुड़कर क्या हो जाएगा, थ्री एच प्लस। तो तीनों स्टेप को ऐड कीजिए, फाइनल जो आएगा overall dissociation H three A aqueous, ये तीन H प्लस ऐड होकर क्या हो जाएगा, थ्री एच प्लस एक्यूअस, और ये हम लोग का ए थ्री माइनस एक्यूअस। अब ध्यान दें कॉन्सेप्ट पर, पहला स्टेप का जो डिसोसिएशन कांस्टेंट है, पहले स्टेप का डिसोसिएशन कांस्टेंट, उसे हम लोग के ए वन से रिप्रेजेंट करते हैं। सेकेंड स्टेप का डिसोसिएशन कांस्टेंट, इसे हम लोग के ए टू से रिप्रेजेंट करते हैं। और थर्ड स्टेप का डिसोसिएशन कांस्टेंट, इसे हम लोग के ए थ्री से रिप्रेजेंट करते हैं। और ये ओवरऑल डिसोसिएशन है, इसे हम लोग सिंपली के से रिप्रेजेंट करते हैं। तो ध्यान दें, एक रिलेशनशिप हम लोग केमिकल इक्विलिब्रियम में पढ़े हैं, रिएक्शन को ऐड करेंगे तो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट को मल्टीप्लाई कर देना है। तो इन तीन रिएक्शन को ऐड करने पर ये फाइनल रिएक्शन आया, तो फाइनल रिएक्शन का इक्विलिब्रियम कांस्टेंट देयरफॉर एक relationship K equal to K A one, K A two into K A three ये आया। चलिए, के ये हम लोग का ओवरऑल डिसोसिएशन कांस्टेंट है, तो ये के इसे हम लोग बोलते हैं overall dissociation constant. Overall dissociation constant K को के ए वन, ये dissociation constant of first step, K A two dissociation constant of second step, और के ए थ्री ये हम लोग का dissociation constant of third step. तो के ए वन ये डिसोसिएशन या आयनाइजेशन कांस्टेंट पहले स्टेप का, के टू डिसोसिएशन या आयनाइजेशन कांस्टेंट सेकंड स्टेप का, के थ्री डिसोसिएशन या आयनाइजेशन कांस्टेंट थर्ड स्टेप का, के इसे ओवरऑल डिसोसिएशन कांस्टेंट कहते हैं। तो ओवरऑल डिसोसिएशन कांस्टेंट और स्टेप वाइज डिसोसिएशन कांस्टेंट में ये रिलेशनशिप है। चलिए पहले इतना उतारिए, तो नेक्स्ट और भी आगे के कॉन्सेप्ट पर हम लोग आते हैं।
चलिए नेक्स्ट कॉन्सेप्ट को ध्यान से समझिए। पॉलीप्रोटिक एसिड का जो डिसोसिएशन कांस्टेंट होता है, पहला स्टेप का, दूसरा स्टेप का, तीसरा स्टेप का, तो पहले स्टेप का डिसोसिएशन कांस्टेंट दूसरे स्टेप के डिसोसिएशन कांस्टेंट से बड़ा होता है और सेकेंड स्टेप का डिसोसिएशन कांस्टेंट थर्ड स्टेप के डिसोसिएशन कांस्टेंट से बड़ा होता है। और ये जो कंक्लूजन है ऑलवेज, कहीं कोई एक्सेप्शन नहीं है। कैसा भी पॉलीप्रोटिक एसिड ले लें, पहले स्टेप का डिसोसिएशन कांस्टेंट दूसरे स्टेप से बड़ा, दूसरे स्टेप का डिसोसिएशन कांस्टेंट तीसरे स्टेप से बड़ा होता है। कैसे, उसको समझिएगा। तो सबसे पहले बताइए K A one, K two, K three क्या है? Equilibrium कांस्टेंट है भाई। के वन Equilibrium कांस्टेंट पहले स्टेप का, के टू दूसरे स्टेप का, के थ्री तीसरे स्टेप का। तो केमिकल Equilibrium याद कीजिए, Equilibrium कांस्टेंट का लार्ज वैल्यू क्या इंडिकेट करता है? रिएक्शन फॉरवर्ड में गया है। तो Equilibrium कांस्टेंट का वैल्यू जितना बड़ा होगा रिएक्शन उतना ही ज्यादा फॉरवर्ड में शिफ्ट करेगा, या दूसरे तरीके से रिएक्शन जितना ज्यादा फॉरवर्ड में शिफ्ट करेगा Equilibrium कांस्टेंट का वैल्यू उतना ही ज्यादा होगा। भाई जितना ज्यादा फॉरवर्ड में जाएगा Equilibrium कांस्टेंट का वैल्यू उतना ही ज्यादा होगा। ये पॉइंट हम लोग केमिकल Equilibrium में सीख चुके हैं। अब समझिए यहां पर पहला स्टेप का डिसोसिएशन दूसरे स्टेप के रेस्पेक्ट में फॉरवर्ड में ज्यादा गया है और दूसरे स्टेप का डिसोसिएशन फॉरवर्ड में तीसरे के रेस्पेक्ट में ज्यादा गया है। कैसे तो समझिए। तो ये बताइए, पहला रिएक्शन गौर से देखिए तो भाई प्रोडक्ट में आयंस है, तो यहां पर जो H plus टूट रहा है, पहले स्टेप में जो H plus मिल रहा है वो एक न्यूट्रल मॉलिक्यूल से मिल रहा है। तो पहले स्टेप में जो H plus मिल रहा है वो एक न्यूट्रल मॉलिक्यूल से, और यहां सेकंड स्टेप में देखिए भाई H plus तो यहां भी मिल रहा है सेकंड स्टेप में भी, लेकिन एक निगेटिवली चार्ज स्पेसीज से मिल रहा है। कंपैरिजन कीजिए, पहले स्टेप में जो H plus मिला वो किससे मिल रहा है? तो न्यूट्रल से मिल रहा है। तो न्यूट्रल से टूटना H plus का मिलना ज्यादा आसान है, निगेटिव चार्ज स्पेसीज से H plus टूट कर मिलना थोड़ा क्या है, डिफिकल्ट है। तो दूसरा स्टेप फॉरवर्ड में कम जाएगा, पहला स्टेप फॉरवर्ड में ज्यादा जाएगा। तीसरे पर ध्यान दीजिए, तीसरे स्टेप में जो H plus मिल रहा है वो डबल निगेटिव चार्ज वाले स्पेसीज से मिल रहा है, इस पर दो निगेटिव का चार्ज है। तो जरा ध्यान दीजिए, दूसरे स्टेप में जो H प्लस मिला सिंगल नेगेटिव चार्ज वाले से मिला है। तीसरे स्टेप में जो H प्लस मिला दो निगेटिव चार्ज वाले से मिला है। तो सिंगल नेगेटिव चार्ज वाले से H प्लस मिलना आसान है रिलेटिवली। किसके रिलेटिव में? तो दो निगेटिव चार्ज वाले के रिलेटिव में। तो देयरफॉर पहला स्टेप फॉरवर्ड में सबसे ज्यादा गया, उससे कम फॉरवर्ड में दूसरा स्टेप गया, उससे कम फॉरवर्ड में तीसरा स्टेप गया, और फॉरवर्ड में जितना कम जाएगा इक्विलिब्रियम कांस्टेंट की वैल्यू उतनी ही कम होगी। तो हम लोग स्टेटमेंट लिखते हैं, in first step H plus comes from neutral molecule. In second step H plus comes from negatively charged species. In third step H plus comes from doubly negatively charged species. तो therefore Ka1 is always greater than K2, K2 is always greater than K3। ये ध्यान में रखना है को ये कंडीशन जो है ऑलवेज है। कोई भी पॉलीप्रोटिक एसिड ले लीजिए, किसी भी पॉलीप्रोटिक, पॉलीप्रोटिक एसिड की बात करें जो पार्शियली डिसोसिएट कर रहा है, ध्यान से सुने स्टेटमेंट को, कोई भी पॉलीप्रोटिक एसिड लिया जाए जो पार्शियली डिसोसिएट कर रहा है, उसका पहला स्टेप का डिसोसिएशन कांस्टेंट दूसरे स्टेप से हमेशा बड़ा होगा, दूसरे स्टेप का डिसोसिएशन कांस्टेंट तीसरे स्टेप से हमेशा बड़ा होगा। मैं फिर से रिपीट करता हूं, कोई भी पॉलीप्रोटिक एसिड लिया जाए, कैसा पॉलीप्रोटिक एसिड? जो पार्शियली डिसोसिएट कर रहा है, वैसा कोई भी पॉलीप्रोटिक एसिड ले लेंगे तो पहले स्टेप का डिसोसिएशन कांस्टेंट दूसरे से बड़ा, दूसरे स्टेप का डिसोसिएशन कांस्टेंट तीसरे से बड़ा। चलिए उतारिए आप लोग।
चलिए अब हम लोग आते हैं पॉलीप्रोटिक एसिड के क्वेश्चन पर। <clears throat> क्वेश्चन को ध्यान से समझिएगा। <clears throat> Calculate H plus ion, H two P O four minus ion, H four P O four two minus और फॉस्फेट आयन। तो हमें इन सब आयन का कॉन्सेंट्रेशन निकालना है in a point zero one molar solution of H three P O four. तो H three P O four triprotic acid दिया, उस ट्राइप्रोटिक एसिड में सारे आयंस का कॉन्सेंट्रेशन हमें निकालना है। और ध्यान दीजिए, पहला स्टेप का डिसोसिएशन कांस्टेंट टेन की पावर माइनस थ्री, सेकेंड स्टेप का डिसोसिएशन कांस्टेंट टेन की पावर माइनस एट और थर्ड स्टेप का डिसोसिएशन कांस्टेंट टेन की पावर माइनस थर्टीन। तो ये जो क्वेश्चन हम लोग कर रहे हैं, ये क्वेश्चन नोट्स में रखना है, ध्यान से समझें। थ्योरी और क्वेश्चन यहाँ पर दोनों साथ साथ किया जा रहा है, तो ये मत समझिएगा सिर्फ न्यूमेरिकल कर रहे हैं, न्यूमेरिकल के थ्रू थ्योरी सीख रहे हैं या थ्योरी के साथ साथ में न्यूमेरिकल भी कर रहे हैं। तो ये क्वेश्चन थ्योरी बोल लीजिए, न्यूमेरिकल बोल लीजिए, दोनों है। तो ये हमें अपने नोट्स में रखना है और जब कभी रिवीजन करें तो इस क्वेश्चन का भी हमें क्या करना है, रिवीजन करना है। तो आप लोग डाटा याद रखिएगा K one, K two, K three का, और कॉन्सेंट्रेशन कितना है। तो ये एच थ्री पी ओ फोर का concentration C point zero one molar, ये डाटा याद रखिएगा। अब सबसे पहले तो आप लोग क्वेश्चन को उतार लीजिए, क्योंकि क्वेश्चन है बड़ा, कॉन्सेप्ट है बड़ा, हमें पूरा बोर्ड क्लियर चाहिए। तो आप लोग क्वेश्चन को उतार लीजिए पहले। चलिए सॉल्यूशन को गौर से समझिएगा, हम लोग यहाँ पर इस क्वेश्चन को कैसे बना रहे हैं। ये जो है हम लोगों का न्यूमेरिकल प्लस थ्योरी दोनों काम साथ-साथ कर रहे हैं। तो पॉलीप्रोटिक एसिड जब आयंस में डिसोसिएट किया तो सारे आयंस का कॉन्सेंट्रेशन निकालना है और क्वेश्चन में डाटा दिया हुआ है। तो भाई हम लोग का एसिड कौन सा है, H three P O four, H three P O four aqueous. ये पहला स्टेप, पहले स्टेप में आयंस में टूटेगा तो क्या देगा हम लोग का, H plus aqueous और H two P O four minus. ये पहला स्टेप, पहला स्टेप ये हम लोग आयंस में देगा। पहले स्टेप का डिसोसिएशन कांस्टेंट कितना है, तो के वन के बराबर। चलिए पहले स्टेप से जो H two P O four minus मिला है, पहले स्टेप से जो H two P O four minus मिला वो फर्दर डिसोसिएट करेगा, तो H two P O four minus, H two P O four minus ये फर्दर डिसोसिएट कर कर सेकेंड स्टेप में क्या देगा, तो सेकेंड स्टेप में हम लोग का ये H plus देगा और क्या देगा, देखिए यहां पर देखकर बताइए, H four P O four minus भी देगा।
H four P, H P O four two minus aqueous. Second step का डिसोसिएशन कांस्टेंट के टू के बराबर। अब ये जो सेकेंड स्टेप में H P O four two minus मिला वो फर्दर डिसोसिएट कर कर तीसरे स्टेप में तो H P O four two minus, H P O four two minus aqueous वो फर्दर डिसोसिएट कर कर तीसरे स्टेप में क्या देगा, तो H plus aqueous plus P O four three minus aqueous, three minus aqueous. तीसरे स्टेप का डिसोसिएशन कांस्टेंट के थ्री के बराबर। चलिए अब ध्यान दें, इसका इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन सी जो कि पॉइंट जीरो वन मोलर दिया हुआ है टी इक्वल टू जीरो पर, इक्विलिब्रियम पर बताइए भाई सी में से एक्स डिसोसिएट कर गया तो बचेगा कितना, ये सी माइनस एक्स बचेगा। सी में से एक्स डिसोसिएट किया तो सी माइनस एक्स बचेगा, इक्विलिब्रियम पर सी माइनस एक्स बचा। अब ये एक्स डिसोसिएट कर कर ये एक्स बनेगा और ये भी क्या बनेगा, एक्स बनेगा। अब ध्यान दें, ठीक है ना, ये जो पहले स्टेप में जो एक्स बना है, बड़ा ध्यान से कॉन्सेप्ट को समझना पड़ेगा। जरूरत पड़े तो वीडियो को दो बार तीन बार कर कर भी देखिए इस क्वेश्चन को। तो पहले स्टेप में ये जो एक्स बना है वो कुछ यहां से डिसोसिएट कर जाएगा। तो ये बताइए, बोले कि ये जो एक्स बना उसमें से वाई डिसोसिएट कर गया, भाई सॉल्यूशन में ओवरऑल कितना रह जाएगा, एक्स माइनस वाई। ध्यान से सोचिए, एक्स बना था पहले स्टेप में जिसमें से दूसरे स्टेप से वाई डिसोसिएट कर गया, तो सॉल्यूशन में ओवरऑल कितना बच जाएगा, एक्स माइनस वाई। तो हम लोग ओवरऑल दिखाएंगे एक्स माइनस वाई और ये एक्स माइनस वाई इक्विलिब्रियम पर। तो ध्यान में रखना है, यहां से पहले स्टेप से बना एक्स, एक्स में से दूसरे स्टेप से वाई डिसोसिएट कर गया, तो ओवरऑल रिजल्टेंट सॉल्यूशन में कितना बचा रहेगा, एक्स माइनस वाई, उसे दिखाएंगे। अच्छा अब बताइए यहां से कितना डिसोसिएट किया था, लिख भी देते हैं, यहां पर लिख भी दिया जाए डिसोसिएट, ये डिसोसिएट किया वाई, तो इक्विलिब्रियम पर बचेगा कितना, एक्स माइनस वाई, ये लिख दिया गया। चलिए अब ये वाई डिसोसिएट कर कर ये कितना बनेगा, तो ये भी वाई बनेगा और ये भी वाई बनेगा। अब ध्यान दीजिए, ये जो दूसरे स्टेप में जो वाई बना है ये तीसरे स्टेप से डिसोसिएट करेगा। बोले क्या, दूसरे स्टेप में तो भाई वाई बना लेकिन तीसरे स्टेप से Z dissociate कर गया, तो Y में से Z dissociate कर गया, तो सॉल्यूशन में ओवरऑल कितना बचेगा, तो Y minus Z। तो डिसोसिएट यहां पर लिखिए, ये Z तो डिसोसिएट कर जा रहा है, तो Y बना तो था लेकिन Y में से Z dissociate कर गया, तो ओवरऑल इक्विलिब्रियम पर कितना बचेगा, तो Y माइनस Z, और यहां भी कितना रहेगा हम लोग का, Y minus Z। चलिए अब ये Z dissociate कर कर ये Z बनेगा और ये भी कितना बनेगा, Z बनेगा। अब ध्यान दीजिए, मैं फिर से सारा कॉन्सेप्ट रिपीट करता हूं। इसका कॉन्सेंट्रेशन C, C में से X dissociate किया, बच गया C minus x, ये X बना और ये X बना, लेकिन ये जो X बना उसमें से Y dissociate कर गया तो बचा कितना, X minus Y, X minus Y, ठीक है। और हमेशा ध्यान में रखें, common species H two P O four minus, H two P O four minus common species का रिजल्टेंट कॉन्सेंट्रेशन दिखाया जाता है। H P O four two minus, H P O four two minus common है दोनों जगह यहाँ पर, तो उसका रिजल्टेंट या नेट कॉन्सेंट्रेशन दिखाते हैं। अब दूसरे स्टेप में आइए, ये यहां से Y dissociate किया तो ये Y बना और ये Y बना, लेकिन ये जो Y बना है ये तीसरे स्टेप से Z dissociate कर गया, तो Y में से Z dissociate कर गया, बचा कितना, Y minus Z। अब यहां पर आइए भाई, H plus पहले स्टेप से बना X, दूसरे से बना Y, तीसरे से बना Z, तो बताइए सॉल्यूशन में ओवरऑल रिजल्टेंट H plus कितना होगा, तो पहले से बना है X, दूसरे से बना है Y, तीसरे से बना है Z, तो सॉल्यूशन में ओवरऑल या रिजल्टेंट H plus कितना हो जाएगा, तो X plus Y plus Z हो जाएगा रिजल्टेंट। यहां भी दिखाइए भाई, H plus common है तो रिजल्टेंट दिखाएंगे X plus Y plus Z, ये कितना, तो X plus Y plus Z। इसीलिए मैंने बोला था वीडियो को रिवाइंड कर कर भी देखना है, यहाँ पर थ्योरी और न्यूमेरिकल दोनों साथ साथ कर रहे हैं। चलिए नेक्स्ट अब हम लोग आते हैं K1, K2, K3 का डाटा याद रखिएगा कितना दिया हुआ है। अब K1 की बात करें हम लोग तो K1 का एक्सप्रेशन लिखिए, K1 का एक्सप्रेशन देखिए यहाँ पर H plus का कॉन्सेंट्रेशन ऊपर में, H two P O four minus का कॉन्सेंट्रेशन ऊपर में, डिनोमिनेटर में किसका, तो C minus x, तो K1 बराबर X plus Y plus Z into X minus Y divided by C minus X, ये K1। K2 की बात करें तो K2 कितना, ध्यान दीजिए, तो x plus y plus z into y minus z divided by x minus y, ये हो गया हम लोग का के टू। ध्यान से गौर से देखिए, और के थ्री कितना, तो x plus y plus z into z divided by कितना, y minus z। तो K three equal to x plus y plus z into z divided by y minus z। अब ध्यान दें, बहुत लेंथी दिख रहा है भाई, तीन इक्वेशन तीन अननोन, K one K two K three दिया हुआ है, सी भी दिया हुआ है। अननोन कौन कौन से हैं, तो एक्स वाई और जेड। तो हमें क्या लगता है ये तीन इक्वेशन है, तीन अननोन है, इसे सोल्व कर कर एक्स वाई और जेड निकाल लेंगे। लेकिन नहीं, जब इन तीनों को सोल्व करने लगेंगे ये इक्वेशन क्यूबिक में जाने वाला है। तो जब भी मैंने शुरू में ही बताया है, चाहे केमिकल या Ionic Equilibrium की बात करें, इक्वेशन क्यूबिक में चला जाए, x की पावर फोर x की पावर फाइव में चला जाए, अप्रोक्सीमेशन से करना है। तो अगर एग्जैक्ट तरीके से करेंगे तो बहुत ही बहुत ही एक्सट्रीमली लेंदी हो जाएगा। तो हम लोग एग्जैक्ट मेथड को नहीं फॉलो करने वाले हैं, ध्यान दीजिएगा। अब यहाँ पर कॉन्सेप्ट सीखना है, अप्रोक्सीमेशन कैसे करेंगे। तो समझिए कॉन्सेप्ट को, यहाँ पर अप्रोक्सीमेशन करने का जो कॉन्सेप्ट है उसको अब यहाँ पर समझा जाए कि यहाँ अप्रोक्सीमेशन कैसे किया जाएगा। ध्यान दें, ये बताइए, ये पहले स्टेप में फॉरवर्ड में कितना गया है, एक्स, एक्स डिसोसिएट किया। दूसरे स्टेप में ये फॉरवर्ड में कितना डिसोसिएट किया, वाई डिसोसिएट कर कर गया। और तीसरे स्टेप में ये फॉरवर्ड में डिसोसिएट कर कर कितना गया है, जेड गया है। तो पहले स्टेप में ये फॉरवर्ड में डिसोसिएट कर कर एक्स गया, भाई ये डिसोसिएट कर कर वाई गया, और ये तीसरे स्टेप में डिसोसिएट कर कर फॉरवर्ड में कितना गया, जेड गया। अब ध्यान दीजिए, अगर ऐसा हो, if K A one is very very greater than K two और K A two is very very greater than K three, अगर ऐसा हो तो पहले स्टेप का डिसोसिएशन कांस्टेंट दूसरे के रेस्पेक्ट में बहुत ज्यादा और दूसरे का डिसोसिएशन कांस्टेंट तीसरे के रेस्पेक्ट में बहुत ज्यादा, अगर ऐसा हो तो। और इस क्वेश्चन में ऐसा ही है, के वन कितना, तो टेन की पावर माइनस थ्री, के टू कितना, टेन की पावर माइनस एट, और के थ्री कितना, तो टेन की पावर माइनस थर्टीन। तो जरा ध्यान दे, के वन जो है के टू का कितना गुना, टेन की पावर फाइव टाइम्स, एक लाख गुना है। के टू के थ्री का कितना गुना, वो भी एक लाख गुना है। मतलब पहला स्टेप का डिसोसिएशन कांस्टेंट दूसरे से बहुत बड़ा, दूसरे का डिसोसिएशन कांस्टेंट पहले तीसरे से बहुत बड़ा। अब ध्यान दें, अगर ऐसा हो, पहला स्टेप का dissociation constant K one K two से बहुत बड़ा, के टू के थ्री से बहुत बड़ा, तो इसका मतलब क्या हुआ भाई, पहले स्टेप का डिसोसिएशन कांस्टेंट दूसरे से बहुत बड़ा है और इक्विलिब्रियम कांस्टेंट का वैल्यू जितना बड़ा जितना बड़ा जितना बड़ा होता है, रिएक्शन फॉरवर्ड में उतना ही ज्यादा जाता है। इसका मतलब पहला स्टेप फॉरवर्ड में दूसरे के रिलेटिव में बहुत ज्यादा गया है, क्योंकि के वन के टू से बहुत बड़ा है तो पहला स्टेप फॉरवर्ड में दूसरे के रिलेटिव में बहुत ज्यादा गया है। पहला स्टेप फॉरवर्ड में कितना गया x, दूसरा स्टेप फॉरवर्ड में कितना गया y, तो पहला स्टेप फॉरवर्ड में दूसरे के रिलेटिव में बहुत ज्यादा गया, तो इसका मतलब x y से क्या होगा, बहुत बड़ा होगा। ध्यान से समझना है इस कॉन्सेप्ट को। अब आगे बताइए, अगर समझ गए होंगे तो के ए टू के ए थ्री से बहुत बड़ा है, तो के ए टू के थ्री से बहुत बड़ा है, इसका मतलब दूसरा स्टेप फॉरवर्ड में तीसरे के रिलेटिव में बहुत ज्यादा गया, तो सेकेंड स्टेप फॉरवर्ड में तीसरे के रिलेटिव में बहुत ज्यादा गया। सेकेंड स्टेप फॉरवर्ड में कितना गया y, third step forward में कितना गया है z, तो therefore y is very very greater than z। तो ये अप्रोक्सीमेशन समझना है, तो इसको हम लोग लिख रहे हैं, तो ध्यान में दें, if K one K two से बहुत बड़ा, के टू के थ्री से बहुत बड़ा, तो हम लोग का अप्रोक्सीमेशन क्या होगा, तो then x is very very greater than y, y is very very greater than z, ये आ जाएगा हम लोग का कंडीशन। चलिए इन सब चीज़ों को हटाया जाए, ये सब समझने के लिए किया गया था, जरूरत पड़े तो इस वीडियो को बार-बार देखिएगा। अब आगे अप्रोक्सीमेशन कीजिए। अब बताइए x plus y plus z, ये बोलिए ये अप्रोक्सीमेटली कितने के बराबर, x के बराबर। X माइनस वाई, ये बोलिए ये अप्रोक्सीमेटली कितने के बराबर, x के बराबर। चलिए नेक्स्ट आते हैं y माइनस z, तो y माइनस z, तो ध्यान दें y z से बहुत बड़ा है, तो ये अप्रोक्सीमेटली कितने के बराबर, तो y के बराबर हो जाएगा। चलिए तो हम लोग लिखते हैं ये लगभग x के बराबर, ये भी लगभग x के बराबर, ठीक है। X माइनस वाई लगभग x के बराबर, ये x के बराबर, y माइनस जेड लगभग y के बराबर। चलिए y माइनस जेड लगभग y के बराबर, ये लगभग x के बराबर और ये z। अब लिखिए k1 का एक्सप्रेशन, तो k1 इक्वल टू अप्रोक्सीमेटली कितना, देखिए यहां पर ये x, ये x और ये c माइनस एक्स, तो k1 कितना हो गया हम लोग का, x square divided by c minus x, ये हम लोग का आ गया पहला इक्वेशन। चलिए अब हम लोग k2 के एक्सप्रेशन पर आते हैं, तो k2 के एक्सप्रेशन पर ध्यान दीजिए, K2 का एक्सप्रेशन अप्रोक्सीमेटली K2 के एक्सप्रेशन पर हम लोग बात करें तो ये x into y divided by x, तो x into y divided by x, ये x x cancel out हो जाएगा, ये कितना आ जाएगा हम लोग का y, ये हम लोग का दूसरा इक्वेशन। चलिए अब हम लोग K3 पर बात करें तो अब हम लोग K3 पर बात करें तो K3 पर ध्यान दीजिए, ये x और ये z और ये y, तो K3 हम लोग का कितना हो जाएगा x into z divided by x, तीसरा इक्वेशन। अब ध्यान दीजिए इन तीनों इक्वेशन को सॉल्व कर कर हम लोग x, y और z क्या कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। तो हम लोग अब निकालेंगे, पहले आप लोग इतना उतारिए। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट समझते हैं। तो थोड़ा सा बोर्ड को खाली किया जाए, ध्यान में रखें, तो आप लोग उतार चुके होंगे, ये सब का अब कोई जरूरत नहीं है, इन सब चीजों को हटाया जाए। चलिए नेक्स्ट समझिए कैसे हम लोग प्रोसीड करेंगे। यहाँ भी थोड़ा खाली किया जाए, H plus का कॉन्सेंट्रेशन कितने के बराबर है, तो X के बराबर है, सिंपल लिखा जाए। H two P O four minus का कॉन्सेंट्रेशन अप्रोक्सीमेटली कितने के बराबर, X के बराबर। चलिए H two P O four minus का कॉन्सेंट्रेशन लगभग X के बराबर, लगभग X के बराबर। H plus का कॉन्सेंट्रेशन लगभग X के बराबर, तो थोड़ा सिंपल यहाँ पर लिखे हैं। H P O four two minus का कॉन्सेंट्रेशन लगभग Y के बराबर। चलिए ये हम लोग का अप्रोक्सीमेटली कितना है, तो Y है अप्रोक्सीमेटली Y, ये अप्रोक्सीमेटली X और ये अप्रोक्सीमेटली कितना, ये हम लोग का Z के बराबर। अब ध्यान दें, ये तीन इक्वेशन है, इसी तीन इक्वेशन के हेल्प से हमें x, y और z निकालना है। सेकंड इक्वेशन पर ध्यान दीजिए, y बराबर के टू, तो y तो हम लोग का ऐसे ही निकल गया भाई, क्वेश्चन में के टू हम लोग का दिया हुआ है, तो y इक्वल टू के टू, तो के टू तो हम लोग का क्वेश्चन में दिया हुआ था। चलिए अब एक एक कर कर आते हैं, ध्यान दें। H plus और H two P O four minus का कॉन्सेंट्रेशन लगभग बराबर, तो H plus और H two P O four minus का कॉन्सेंट्रेशन लगभग बराबर, कंक्लूजन मैं इधर लिख रहा हूं, वो कितने के बराबर है, तो लगभग X के बराबर। <clears throat> फिर ध्यान दीजिए, H P O four two minus का कॉन्सेंट्रेशन, तो H P O four two minus का कॉन्सेंट्रेशन वो अप्रोक्सीमेटली कितने के बराबर है, Y के बराबर। और फॉस्फेट आयन का कॉन्सेंट्रेशन यहां से देखिए वो अप्रोक्सीमेटली कितने के बराबर है, Z के बराबर। तो फॉस्फेट आयन का कॉन्सेंट्रेशन अप्रोक्सीमेटली Z के बराबर। अब ये कंक्लूजन मैंने इधर लिख दिया, इधर बोर्ड पर सारा कुछ लिखा हुआ था, यहां से आप लोगों ने देख लिया। H plus का कॉन्सेंट्रेशन लगभग X, H two P O four minus का कॉन्सेंट्रेशन लगभग X, दोनों के कॉन्सेंट्रेशन लगभग बराबर। H P O four two minus का कॉन्सेंट्रेशन Y के बराबर, फॉस्फेट आयन का कॉन्सेंट्रेशन Z के बराबर। अब इधर की हमें कोई जरूरत नहीं है, ये मैं मिटा रहा हूं। अब हमें X, Y और Z निकालना है, तो ध्यान दीजिए कैसे निकालेंगे। तो भाई पहला इक्वेशन देखें, पहला इक्वेशन पर ध्यान दीजिए बोर्ड पर आप लोग। तो फर्स्ट इक्वेशन जो बोर्ड पर लिखा हुआ है वो तो क्वाड्रेटिक में है, तो फर्स्ट इक्वेशन बोर्ड पर जो लिखा हुआ है वो क्वाड्रेटिक में है। सोल्व करेंगे ज्यादा टाइम लेगा, तो याद कीजिए condition, if equilibrium constant K one उसको सी से डिवाइड करना है, अगर ये टेन की पावर माइनस थ्री से छोटा या बराबर हो गया then क्या होगा, x is very very less than c। तो भाई अब हम लोग चेक करते हैं, तो x is very very less than c, अगर ऐसा हुआ तब के वन अप्रोक्सीमेटली कितना हो जाएगा, x square divided by c। तो यहां से हम लोग का क्या निकल जाएगा, x निकल जाएगा, के वन इंटू सी का स्क्वायर रूट। और x का मतलब किसका कॉन्सेंट्रेशन, तो H plus और H two P O four minus का कॉन्सेंट्रेशन। लेकिन x बराबर इतना, ये तभी ना जब ये कंडीशन सेटिस्फाइड होगा, ये कंडीशन सेटिस्फाइड नहीं होगा तो हमें इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को क्या करना पड़ेगा, सोल्व करना पड़ेगा। भाई ऐसा भी तो हो सकता है कि सर ये Equilibrium कांस्टेंट के वन सी से डिवाइड किए टेन की पावर माइनस थ्री से बढ़ा गया। तो ध्यान दें मैंने बताया है टेन की पावर माइनस थ्री से बढ़ा, दो गुना, चार गुना, पांच गुना, दस गुना तक, तब भी अप्रोक्सीमेशन करेंगे। लेकिन ये दस गुना से भी ज्यादा बड़ा हो गया तो मल्टीप्लाई कीजिए कितना होगा, टेन की पावर माइनस टू। तो अगर के वन बाई सी टेन की पावर माइनस टू से भी बड़ा है, ग्रेटर देन टेन की power minus two, then must solve quadratic equation first, must solve quadratic equation first. Quadratic equation first को हमें क्या करना पड़ेगा, सोल्व करना पड़ेगा। अब हम लोग का जो कंडीशन है हम लोग क्वेश्चन पर आते हैं। K one divided by C, K one कितना दिया है टेन की पावर माइनस थ्री, सी कितना है point zero one, equal to ये कितना आएगा हम लोग का, तो इसको सोल्व कीजिए, ये आ जाएगा हम लोग का पॉइंट वन आ जाएगा। इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं पॉइंट वन को टेन इंटू टेन की पावर माइनस टू, तो भाई K one by C ten की पावर माइनस टू से बड़ा ही नहीं दस गुना बड़ा है, तो देयरफॉर हमें क्वाड्रेटिक इक्वेशन को क्या करना है, सॉल्व करना है। तो therefore we will solve, we will solve, हम लोग क्वाड्रेटिक इक्वेशन सॉल्व करेंगे, we will solve quadratic equation first. लेकिन अगर ऐसा नहीं होता, के वन बाई सी टेन की पावर माइनस थ्री से छोटा हो जाता, तब तो यहीं से आराम से क्वेश्चन बन जाता। अब क्वाड्रेटिक इक्वेशन फर्स्ट को सॉल्व कीजिए और सॉल्व करने पर जो आंसर आ रहा है वो मैं बता रहा हूं। तो H plus का कॉन्सेंट्रेशन अप्रोक्सीमेटली किसके बराबर, तो H two P O four minus के बराबर, और ये अप्रोक्सीमेटली कितने के बराबर, तो x के बराबर, और x molar, जो कि सोल्व करने पर क्वाड्रेटिक इक्वेशन, इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को आप लोग सॉल्व कीजिए, इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करने पर जो आंसर आ रहा है वो आंसर है two point seven into ten to power minus three molar. तो हम लोग का x निकल गया। चलिए इक्वेशन फर्स्ट को यहां से हटाते हैं, इसको यहां से हटाते हैं। अब ध्यान दीजिए, y तो पहले से पता है, तो यहां पर ध्यान दीजिए H P O four two minus का कॉन्सेंट्रेशन किसके बराबर, y के बराबर। तो H four, H P O four two minus का कॉन्सेंट्रेशन अप्रोक्सीमेटली y के बराबर, जो कि अप्रोक्सीमेटली के टू के बराबर है। और ये के टू कितना, तो ये टेन की पावर माइनस एट मोलर। चलिए, तो हम लोग का H P O four two minus का कॉन्सेंट्रेशन निकल गया। अब फॉस्फेट आयन के कॉन्सेंट्रेशन पर आते हैं। तो फॉस्फेट आयन का कॉन्सेंट्रेशन कितना है, Z के बराबर। तो from equation third, from equation third, equation third का यूज करें तो Z बराबर, देखकर बताइए Z बराबर कितना आएगा, तो K three into Y divided by X, तो Z equal to K three into Y divided by X. Data को पुट कर दीजिए। तो जैसे ही डाटा पुट करेंगे, कैलकुलेट करेंगे, फॉस्फेट आयन का कॉन्सेंट्रेशन Z molar के बराबर इक्वल टू, ये कैलकुलेट करने के बाद जो फाइनल आंसर आएगा वो फाइनल आंसर मैं बता रहा हूं three point seven into ten की पावर माइनस नाइनटीन मोलर। चलिए, तो ये क्वेश्चन हम लोग का बन गया। तो ध्यान में रखें, ये क्वेश्चन आप लोग दो बार तीन बार बनाएं, खुद से बनाएं, ठीक है ना। और जरूरत पड़े तो ये जो हम लोग क्वेश्चन किए थे, क्वेश्चन प्लस थ्योरी दोनों था पॉलीप्रोटिक एसिड के केस में, तो जरूरत पड़े तो पॉलीप्रोटिक एसिड वाला जो वीडियो है उसे कम से कम दो से तीन बार आप लोग देखें।